IPL का ऑक्शन चल रहा था बड़े बड़े खिलाड़ियों पे बोलियां लगाई जा रही थी। Mitchell Starc, Pat Cummins, Shardul Thakur, ये सारे खिलाड़ी करोड़ों में बिक चुके थे। लेकिन ये बहुत सरप्राइजिंग और बहुत ज़्यादा शॉकिंग नहीं था, क्योंकि सबको ही पता था कि ये ऐसे खिलाड़ी हैं जिन पे बड़ी बड़ी बिड जो है वो लगाई ही जाएगी। लेकिन सबसे ज़्यादा सरप्राइजिंग तब था जब अनकैप्ड खिलाड़ियों की लिस्ट आई थी, उनका सेट चल रहा था और उसमें से खिलाड़ी जो थे वो सोल्ड आउट हो रहे थे। लेकिन एक 20 साल का खिलाड़ी, यूपी का रहने वाला खिलाड़ी, उसने सबका ध्यान अपनी तरफ खींच लिया जब उसकी बिड बढ़ के 8 करोड़ तक चली गई। जीटी और csk दो फ्रेंचाइजी जो बहुत ही ज़्यादा सफल फ्रेंचाइजी रही है। जीटी ने पहले ही सीजन में आईपीएल का खिताब अपने नाम किया था और csk 5 बार की आईपीएल चैंपियन है। ये दो फ्रेंचाइजी sameer rizvi के पीछे पड़ गई। जी हाँ, बिल्कुल सही सुना आपने, sameer rizvi नाम है इस खिलाड़ी का और इस खिलाड़ी को Chennai Super kings ने अपने खेमे में शामिल किया है 8 करोड़ 40 लाख रुपए में। बड़े बड़े जहां पे प्लेयर जैसे कि स्टीव स्मिथ हो गए, मनीष पांडे हो गए, ये सारे प्लेयर जो थे पहले राउंड में मतलब सोल्ड नहीं हुए थे, अनसोल्ड गए थे। इन सारे खिलाड़ियों को पीछे छोड़ते हुए सिर्फ एक 20 साल का लड़का जिसने अभी इंडिया के लिए डेब्यू भी नहीं किया, जिसका नाम लोग इतना ज़्यादा जानते भी नहीं थे, उस लड़के ने IPL Auction में सनसनी मचा दी। sameer rizvi सिर्फ 20 साल के हैं और उत्तर प्रदेश के मेरठ के रहने वाले हैं। हर कोई sameer rizvi के बारे में जानने के लिए बहुत ही ज़्यादा एक्साइटेड होगा, क्योंकि sameer rizvi ने सनसनी तो मचाई है इस IPL Auction में। चलिए इस वीडियो में बताते हैं sameer rizvi का cricket करियर आपको। sameer rizvi के cricket करियर की बात करें तो फर्स्ट क्लास मैच 2 खेले हैं, लिस्ट ए मैच 11 खेले हैं, टी ट्वेंटी मैचेस भी 11 खेले हैं। आपको बता दें कि यूपी की टी ट्वेंटी लीग चल रही थी, उसमें कानपुर सुपरस्टार्स की तरफ से sameer rizvi खेल रहे थे, जिसमें 10 मैचेस खेले थे, रन 455 बनाए थे, एवरेज 50.56 का था और स्ट्राइक रेट 188 की थी। इतनी ताबड़तोड़ स्ट्राइक रेट के साथ इन्होंने रन बनाए थे कानपुर सुपरस्टार्स की तरफ से। और अभी सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी हाल ही में खेला गया था, उसमें भी sameer rizvi ने ताबड़तोड़ बल्लेबाजी करी थी। इनके बल्ले से बहुत सारे रन्स निकले थे और ये घरेलू cricket लीग में 13वें ऐसे खिलाड़ी बन गए थे जिन्होंने सबसे ज़्यादा रन्स बनाए थे। तो ये थी sameer rizvi का बैकग्राउंड और इसी वजह से कहीं ना कहीं Chennai Super kings गई sameer rizvi के पीछे, क्योंकि sameer rizvi बहुत ही ज़्यादा विस्फोटक बल्लेबाज हैं, लंबे लंबे चौके छक्के लगाना बड़ी अच्छे से जानते हैं। और आपको फिर से बता दें कि sameer rizvi जो हैं वो मेरठ के रहने वाले हैं। अभी गोरखपुर के खिलाफ इन्होंने 49 गेंदों में शतक भी लगाया था खेलते हुए sameer rizvi ने। इसी वजह से Chennai Super kings और गुजरात टाइटंस के बीच में जंग छिड़ी थी कि आखिर कौन खरीदेगा इस खिलाड़ी को। गुजरात टाइटंस के पास इनफ पैसे थे खरीदने के लिए sameer rizvi को, लेकिन फिर भी Chennai Super kings एक ऐसी फ्रेंचाइजी है जो छोटे छोटे नामों को अपनी टीम में शामिल करती है और उसके बाद उस नाम को बड़ा सितारा में कन्वर्ट कर देती है। और यही काम किया यहाँ Chennai Super kings ने sameer rizvi को खरीद के। अब sameer rizvi 8 करोड़ 40 लाख रुपए में csk के खेमे में शामिल हो गए हैं। इनका ये सीजन आईपीएल का कैसा जाता है ये चीज़ देखने वाली होगी। आपको कैसी लगी वीडियो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके हमें जरूर बताएं और साथ ही साथ toofan sports को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी न भूलें।